जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं FanCode ECS T10 league के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर 16 होने वाला है जो कि BEL vs SIB के बीच में खेला जाएगा। तो मैं इसी मैच के आज 100% winning team आपको देने वाला हूं। इस कंप्लीट वीडियो में आपको कुल 5 टीम की कॉम्बिनेशन मिलेगी जो आपको हेड टू हेड, एसएल और जीएल जिता सकती है दोस्तों। तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे। जो मेरी 5 टीम की कॉम्बिनेशन रहेगी उसमें से एक टीम की कॉम्बिनेशन आपको हेड टू हेड की मिलेगी, एक टीम की कॉम्बिनेशन आपको एसएल की और 3 टीम की कॉम्बिनेशन आपको जीएल की मिल जाएगी। तो कुल मिलाकर आपको 5 टीम मिलेगा जिससे आप विनिंग कर सकते हैं। टी टेन में ज़्यादा चेंजेस आपको नहीं करने की ज़रूरत है दोस्तों। एज यूजुअल जो प्लेयर परफॉर्मेंस देते हैं उन्हीं को अपने टीम में आपको रखना है और उसी से ड्रीम टीम बनाना है आपको दोस्तों। ज़्यादा प्लेयर परफॉर्मेंस नहीं करेंगे, जो देते हैं परफॉर्मेंस उन्हीं को रखना। मैं बार बार दोहराता हूँ, जब भी मैं टी टेन का आपको टीम देता हूँ तो ये बात मैं ज़रूर बोलता हूँ और ये बात आप ज़रूर ध्यान में रखेंगे दोस्तों। तो मेरी 5 टीम आपको मिल जाएगी इस वीडियो में। तो वीडियो का हर एक पार्ट को आप अच्छे से देखेंगे, किस टीम को कहाँ लगाना है वो भी देखेंगे दोस्तों। और दोस्तों अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही तक पहुँचे और सबसे पहले आप हमारे वीडियो देखकर 100% विनिंग की गारंटी रख ले दोस्तों। और हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी जुड़ जाएंगे, जो मैं टीम दूंगा उनमें से अगर कोई भी नहीं खेलते हैं गलती से तो उनको मैं अपडेट करके वहाँ पर दे दूँगा फाइनल टीम, तो वहाँ पर ज़रूर जुड़ जाएंगे। तो चलता हूँ, अब मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। जो मैं 5 टीम बना कर रखा हूँ वो आपको जल्दी जल्दी दिखा देता हूँ जिससे आप 100% विनिंग कर सकें दोस्तों। तो ये मेरी पहली टीम है जहां पे मैंने दोस्तों देख रहे हैं कि इसको मैंने हेड टू हेड के लिए डिज़ाइन किया है। एज यूजुअल सारे प्लेयर को मैंने रखा है यहाँ पे दोस्तों जो परफॉर्मेंस देते हैं, जो कि दोस्तों ए सेट हैं, एस आर हैं दोस्तों, आपके यहाँ पे ए ए डिजीज़ हैं, डिजीज़ा हैं और दोस्तों के यहाँ पे के अकबरम हैं और ए एफ भी हैं दोस्तों, एन जे हैं और डब्ल्यू बी बर्नट हैं। तो अगर इनको रखेंगे दोस्तों अपने टीम में आपको फ़ायदा हो जाएगा। एक वीजे भी हैं दोस्तों बॉलिंग के सेक्शन में और एक ए मैनुअल। ये सारे प्लेयर जो हैं, 7-8 जो प्लेयर मैंने नाम लिए, ये सारे प्लेयर दोस्तों फॉर्म में रहते हैं हमेशा। टी टेन में यही 4 5 ये 7-8 प्लेयर हैं जो कि आपको परफॉर्मेंस देकर देंगे। इनके अलावा कोई भी प्लेयर आपको परफॉर्मेंस नहीं देंगे। जो प्लेयर परफॉर्मेंस देना है तो यही समय में घूमेगा। इन्हीं को आप बारी बारी कप्तान और वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हैं ड्रीम टीम के लिए और इन सभी को अपने सारे टीम में रखेंगे तो आपको फ़ायदा हो जाएगा दोस्तों। एक दो और प्लेयर हैं उनको भी रख सकते हैं, लेकिन आपको पॉइंट मैनेज करने में थोड़ा दिक्कत हो सकता है, बट यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। सारा मैं मैनेज करके, सारा क्रिएट करके, सारे तरफ से सोच कर मैं टीम बना कर दूंगा 5 टीम जिसको आपको लगानी है। तो इस टीम को आपको हेड टू हेड में लगानी है और आपको 100% विनिंग हो जाएगी दोस्तों। हेड टू हेड में सिर्फ लगानी है इस टीम को। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ। तो दोस्तों ये दूसरी टीम है जिसको आपको एसएल में लगानी है। जो 3 और 4 वाले जो लीग होते हैं वहाँ पे इस टीम को आप लगाएंगे तो आपको 100% विनिंग हो ही जाएगी दोस्तों। तो ये आप ध्यान में रखेंगे इसको कहाँ लगानी है, 3 और 4 वाले जो लीग होते हैं वहाँ पे दोस्तों। यहाँ पे मैंने वाइस कप्तान फिर से एम के को बनाया है और कप्तान यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों ए डिजीज़ा को बनाया है। अगर चेंज करना चाहेंगे तो दोस्तों आप एम पैलवी को भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। बट दोस्तों इस टीम को आपको एस एल में लगानी है और साथ ही साथ जी एल में भी ट्राई कर सकते हैं। बट चलते हैं दोस्तों अब यहाँ जी एल के टीम की तरफ। जो मेरी आखिरी तीन टीम है वो सिर्फ जी एल में काम करेगी, तो जी एल में ही लगाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों एस एल में भी काम कर सकती है, लेकिन रिस्की काम करेगी। तो दोस्तों इस टीम को आपको जी एल में लगानी है। इधर के देख रहे हैं तीन ऑलराउंडर और दो बॉलर, मतलब पूरे के पूरे इधर के ज़्यादा बैट्समैन गिरेंगे, विकेट्स ज़्यादा गिरेंगे तो इधर के सारे विकेट्स आपके पास आ जाएंगे और आपको 100% विनिंग हो जाएगी। तो दोनों तरफ से सोचकर आप टीम बनाएंगे दोस्तों। और इधर से अगर विकेट ज़्यादा गिरेंगे तो इधर के बैट्समैन और बॉलर्स ज़्यादा रखेंगे, तो उस तरह की भी टीम बना सकते हैं। बट ये टीम आपको बनाना है क्योंकि ये जो टीम है आपके लिए अच्छी है। एस आई बी जो है टीम वो आपके लिए अच्छी टीम है, मतलब इस मैच में थोड़ी सी तगड़ी टीम है, तो वो ध्यान में रखेंगे। तो दोस्तों इस टीम को आपको कहाँ लगानी है, जी एल में लगानी है। जी एल में आपको इस टीम से फ़ायदा होगा और आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग हो जाएगी। तो अच्छे से देखेंगे दोस्तों टीम को, वीडियो को पाउच करके भी देखेंगे अगर देखने में दिक्कत हो रहा है तो। अब चलते हैं चौथी टीम की तरफ। तो दोस्तों ये मेरी चौथी टीम है जहां पर मैंने कप्तान ए मेलवन को और वाइस कप्तान ए जॉन्स को बनाया है। अगर चेंज करना चाहेंगे तो दोस्तों आप चेंज कर सकते हैं। हालांकि देख रहे हैं इधर के तीन बैट्समैन मैंने रख लिए हैं और इधर के तीन बैट्समैन जो कि बॉलर भी हैं, तो ध्यान में रखेंगे दोस्तों ये भी टीम आपको कहाँ लगानी है, जी एल में लगानी है। अगर चेंजेस करने हैं तो वो भी कर सकते हैं, उसके लिए बेफिक्र है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन चेंज करना है तो आपको जब ज़्यादा ज़रूरी लगेगा, मेरी टीम ख़राब लगेगी तभी चेंज करेंगे, ऐसे चेंज नहीं करेंगे दोस्तों। इसको आपको कहाँ लगानी है, जीएल में लगानी है। अब चलते हैं आखिरी टीम की तरफ दोस्तों। इस लीग का आखिरी टीम जो मेरे तरफ से दिया जा रहा है, जो दोस्तों यहाँ पे मैंने फिर से ए के ए को बनाया है कप्तान और वाइस कप्तान बी जेड को बनाया है। अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो आप यहाँ पे एस आर को भी बना सकते हैं वाइस कप्तान, या फिर एस टॉसिक को भी बना सकते हैं वाइस कप्तान, या फिर कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आप सेम टीम से चले जाएं, आपको फ़ायदा परफेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो ये जीएल की टीम है, आपको जीएल में लगा देनी है। तो पांचों टीम यहाँ पे कंप्लीट होती है दोस्तों। पांचों टीमों को आपको अच्छे से लगा लेना है, जहाँ मैंने बताया वहीं पर सिर्फ लगाएंगे, आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग हो जाएगी दोस्तों। होप करता हूँ आपको पूरी वीडियो समझ में आई होगी, टीम भी समझ में आया होगा, हमारी वीडियो भी अच्छी लगी होगी, हमारी प्रेजेंटेशन भी अच्छी लगी होगी। अगर इतना सारा कुछ आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए ना, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही तक पहुंचे और हमारा वीडियो देखकर आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर जाएं fantasy ऐपों में। अगर करना चाहते हैं तो हमारे से जुड़ जाइए दोस्तों, टेलीग्राम ग्रुप में भी, इंस्टाग्राम में भी और हमारे यूट्यूब चैनल में भी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।